Hello all, welcome to Edutep. In this video, we are going to talk about ICAR Administrative Officer Examination. हम discuss करेंगे एक Day-Wise Study Plan, जो कि एक Serious Candidate की help करेगा in securing a good performance in the ICAR AO exam. देखिए, ICAR AO का जो examination है, तीन stage का examination है. जो पहली stage है, वो है Tier 1, Online Objective Examination. Second, जो stage है, वो है Tier 2, Descriptive Examination. और Tier 3 stage है आपकी Interview Stage, Personality Test Stage. ठीक है? आपका जो Tier 1 examination था, वो 3 October 2021 को schedule किया गया था. लेकिन ASRB की latest notification में बोला गया है कि जो आपका exam है, 3 October का, Tier 1 का, वो postpone हो चुका है. और अभी तक नई date announce नहीं करी गई है. और अगर हम recent experiences की बात करें, तो लगबग 2-3 month आपके पास हैं, जब आपका Tier 1 examination conduct करवाया जाएगा. तो हम assume कर सकते हैं कि 2-3 months we are having before our Tier 1 examination. और हमें ये जो time है, 2-3 महिने का, ये हमें काफी अच्छे तरीके से utilize करना चीए, और अपनी preparation को, जह हम already कर रहे थे, उसको और streamline करना चीए, और plan करना चीए, और better तरीके से हमें prepare करना चीए. तो यहाँ पर इस पूरी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 75 days plan, जो आप लोग follow कर सकते हैं, अपनी performance को सुधारने के लिए, और अपने selection के chances हैं उनको increase करने के लिए. तो यहाँ पर इस पूरी वीडियो में मैं आपको day wise plan बताऊंगा, पूरा की day 1 से लेकर day 75 तक आपको किस तरीके से चलना है, कौन से subjects आपको किस तरीके से prioritize करने हैं, और किस तरीके से आपको prepare करना है, ठीक है? तो शुरुआत करते हैं वीडियो की, तो आगे बढ़ने से पहले, before I am going to tell you कि किस तरीके से आपको day manage करने हैं, मैं आपको बताऊँगा कि जब भी हम exam की त्यारी करते हैं, तो हमें कुछ important points अपने दिमाग में रखने चीए हैं, बहुत ही जरूरी है कि अगर हम ये points clarity के साथ अपने दिमाग में डालने हैं, देखे points क्यों जरूरी हैं, क्योंकि ये जो हम आगे days, हम अपने follow करना चाते हैं, pursue करना चाते हैं device plan को, उनमें ये points हमें बार-बार ये clarity देंगे कि we are on the right track, ठीक है, और हमें help करेंगे हमारी पुरी preparation को अच्छा बनाने में, streamline करने में, तो जो पहला point हमें दियान में रखना है, जो हमारे लिए बहुत important है, वो ये है कि हमारे पास एक plan होना चाहिए, ठीक है, सबसे पहले जब भी हम preparation की सोचते हैं, जब हम कोई form फिल करते हैं, तो हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं कि pattern क्या है, syllabus क्या है, PYQs कैसे थे, तो हमने already वो चीज़े देख ली हैं, और अब हमें plan मनाना है कि देखो syllabus हमारे पास है, PYQs हमारे पास है, अब हमारे पास ये plan होना चाहिए, और जब भी हम plan की बात करते हैं, तो हम कहते हैं, कि हमारे पास सिर्फ long term plan ही होना चाहिए, हमारे पास short term plan भी होना चाहिए, और हमारे पास mid term plan भी होना चाहिए, ठीक है, तो हमारे पास एक particular day का plan होना चाहिए, कि आज इस particular day में हमें क्या करना है, अगर मैं day one की बात करूँ, मैं सुबह उठता हूँ, तो bed पे ही मेरे कोई बार plan करना है, कि भाई आज पूरे दिन मेरा जो steady plan है वो यह होने वाला है, ठीक है, और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं इस plan को अचीव कर लूँ, फिर उसकाद आपके कुछ weekly plan होने चाहिए, कुछ short term, के बाद mid term plan होने चाहिए, medium term plan होने चाहिए, एक week का plan आपके पास होना चाहिए, और उसके पाद आपके पास एक overall plan होना चाहिए, कि देखो quality मैं इतने time में cover कर लूँगा, ठीक है, उसमें एक short term plan आपने मना रखा है, कि आज quality का में यह पूरा chapter complete करूँगा, इस week में quality का मेरा इतना portion खतम हो जाना चाहिए, ठीक है, तो सबसे पहले plan your days and week, यह सबसे important काम आपको करना है, और कहीं न कहीं यह video आपकी help भी करेगी, जो बच्चे इस video को पूरा देखेंगे, वो चीज को appreciate भी करेंगे, कि इस पूरी video का main aim यह है, कि आपको short term plan बताया जाएं, आपको long term plan बताया जाएं, और साथ साथ आपको medium term plan भी बताया जाएं, then you have to prioritize the resources, देखिए एक बार अगर अगर अपने preparation start कर दी, तो उसके बाद आप resources जूणने नहीं निकलेंगे, जब आपने syllabus देखा है, जब आपने PYQs देखें, उसी time पर आपको हर एक subject का, हर एक component का जो resource है, वो final कर लेना है, for example, अगर आपने geography पढ़नी है, तो NCRT से पढ़नी है, अगर आपने सोचा कि कोई और book पढ़नी है, तो वो आपके पास पहले ही होनी चीए, जब आपका geography का day आएगा, तो उस time पर आप book लेने बाहर market में नहीं जाओगे, वो book आपके already table पर होनी चीए, तो आपको अपने resources, भली कोई internet website है, जिसका follow करना चाहते हैं, वो सारी चीज़ आपके जमाग में, आपके mind में हैं, आपके पेच पर clearly लिखी हो नीची है, कि कौन से component के लिए मुझे क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ठीक है, then cost benefit analysis, देखिए, कई बार क्या होता है कि, हमें लगता है कि ये subject बहुत important है, और वो होता भी है, लेकिन exam में उसकी weightage कम होती है, for example, quality, history, geography, science, economics, ये subject बहुत important है, क्योंकि tier 2 में ऐसा चाहेंगे, लेकिन अगर मैं tier 1 की बात करूँ, तो tier 1 में ये journal awareness section का part है, जो की total 50 number का है, और quant, reasoning, English, ये individual component 50-50 marks के हैं, तो यहाँ पर मुझे cost benefit analysis करनी पढ़ेगी, कि मुझे जो marks की weightage है, उसके हिसाब से एक particular component को time देना चीए, ठीक है, फिर हम बात करेंगे daily revision plan की, देखी होता क्या कि हम पढ़ दे जाते हैं, हमें लगता कि हम बहुत मैनत कर रहे हैं, लेकिन revision के बिनाना सब कुछ अधूरा है, अगर आप revise नहीं करते हैं regular, अगर आपके दिमाग में revision plan नहीं है, आपने अपने लिए plan नहीं बनाया revision का, तो आपके त्यारी कहीं न कहीं बाद में अधूरी होने वाली है, क्योंकि revision वो key है, जो आपको up to date रहेगी और आपके जो पुराने component आप पढ़ जुके हैं, उनसे आपको touch में रखेगी, ठीक है, उसके बाद regular self assessment, it is again very important, revision करने के बाद आपको एक test देना ही देना है, एक single topic आपने पढ़ा है, उसके MCQs प्रैक्टिस करने, आपने पूरा एक chapter पढ़ा है, उसके MCQs आपको प्रैक्टिस करने, और आपको खुद को check करना है, देखे, self assessment बहुत ज़रूरी है, और be honest with yourself, आपको पता है कि आपका weak area क्या है, आपको पता होना चाहिए कि आपका strong area क्या है, उनको manipulate करने की कोशिश मत करिए, कोशिश करिए कि आपका weak area है, वो improve करे, और आपका strong area जो है, जब आप अपनी preparation को start करते हैं, आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं, day wise study plan का, देखे, आप लोगों ने अपना plan बना रहा होगा, उस plan में मेरे plan को fit करने की कोशिश करेगा, और अगर आपके पास कोई plan नहीं है, तो आप ये plan follow कर सकते हैं, और I assure you कि ये plan काफी help करेगा आप लोगों की, तो देखे, मैंने इस plan को दो shift में बाटा, एक morning shift और एक evening shift, और सबसे पहले जैसे अगर मैं morning shift की बात करूँ, तो आप शुरुआत कर सकते हैं पहले subject से, जो आपका पहला subject होगा, वो होगा, क्वांट, आप day 1 से लेकर day 18, क्वांट को उठा सकते हैं, क्वांट बिसिकली कौन सा वाला पार्ट है, arithmetic and numerical ability वाला पार्ट, जो आपका section C है tier 1 में, तो इस section से आप शुरू कर सकते हैं, क्वांट day 1 से लेकर 18 तक आपको follow करिए, और जैसी आपका क्वांट complete होता है, तो क्वांट complete होने के बाद एक full क्वांट का test दीजिए, अब ये day 1 से 18 आप किस तरीके से क्वांट कवर करेंगे, ये मैं आपको next slide में बताने बाला हूँ, ठीक है वहाँ पर day wise plan है, day 1, day 2, day 3, किस तरीके से हम चलेंगे क्वांट में, वो मैं आपको अलग से बताऊंगा, तो morning shift में सबसे पहले आपको शुरू करना चाहिए, क्वांट day 1 से, और लगबग 18 दिन आपको देने है क्वांट पे, हर day, हर everyday आप एक mock test देंगे, और जैसी आपका क्वांट complete होता है, उसके बाद आप full क्वांट test देंगे, और देखेंगे कि आपकी performance कैसी रही है, ठीके, उसके बाद आप शुरू कर सकते हैं second subject जो आपका reasoning होगा, again जो section B है आपका tier 1 का, ठीके, और इसको भी आप लगबग 19 से 36, जो आपके total 17-18 days हैं वो देंगे, और बहुत important है ये, क्योंकि reasoning भी आपका 50 marks का है in tier 1, just like quant, arithmetic and numerical ability, यहाँ पर आपका general intelligence and reasoning ability, ठीक है, तो इसको भी आप पूरा time देने के बाद, एक full reasoning test देंगे, उसके बाद आप शुरू करेंगे language, जो भी आपने चूज कर रखी होगी, जाहतर बचों ने English language चूज कर रखी है, तो वहाँ पर भी आप एक considerable period of time देंगे, again ये period important क्यों है, क्योंकि 50 marks का है, section D है आपके paper में, ठीक है, और यहाँ पर जैसी आपके English complete होती है, तो आप एक पूरा English का test देंगे, प्रिपेर कर लिया है, तो फिर mock test एक जड़ी बूटी बन जाएगी आगे, जो आपकी preparation में और help करेगी, जो बताएगी कि आपके कौन से areas weak रहेगे हैं, जिनको आपको follow करना चाहिए, ठीक है, तो mock test देने के सासथ आपको revision करनी है, ये आपका morning shift का plan है, ठीक है, ये morning shift किसी बच्चे के लिए 6 से 10 हो सकती है, किसी बच्चे के लिए 9 से 1 हो सकती है, तो अपनी हिसाब से plan करिएगा, जर्नली मैं आप लोगों से बंग रहा हूँ कि आप एक shift में minimum 3 घंटे तो दे ही दे, अब ये 3 घंटे क्यों दे, क्योंकि जो आपका actual examination है, वो 3 घंटे का है, 200 question आपसे पूछे जाएंगे, तो आपको 3 घंटे की sitting habit डालनी पड़ेगी, ठीक है, अब बात करते हैं evening shift की, again minimum time जो मैं आपसे demand कर रहा हूँ, वो 3 घंटे आपको देने चीए, एवनिंग shift में हम शुरू करेंगे quality से, day 1 हमारा होगा, quality से शुरू, और day 18 तक हम quality complete करेंगे, ठीक है, quality हम इस तरीके से complete करेंगे, कि tier 1 की requirement भी meet हो जाए, और tier 2 की requirement भी meet हो जाए, मतलब क्या, कि हम काफी अच्छे तरीके से quality पड़ेंगे, ठीक है, जैसी हमारी quality complete होगी, हम एक full quality test देंगे, यहाँ पर हम हर दिन भी एक mock test देंगे, मैं आपको day wise plan में बताऊंगा, और जैसी हमारी quality complete होगी, हम full quality test देंगे, और उसके बाद हम geography शुरू करेंगे, day 19 से लेके day 36 तक, फिर full geography test देंगे, फिर हम शुरू करेंगे history, day 37 से लेके day 56, हम full history test देंगे, तो यह मैं आपको अभी medium term plan मता रहा हूँ, एक यह long term plan चल रहा है, और उसके अंदर medium term plan subject wise, quant का medium term plan, reasoning का, language का, ठीक है, history का, देखे, इसके बाद हम science शुरू करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर इन तीन component पर आपको ध्यान लखना है, कि हमें daily answer writing practice करनी है, यह मैं क्यों कह रहा हूँ आपसे, क्योंकि यह तीनों ही component आपके tier 2 का part भी है, ठीक है, और आप जो भी पढ़े, for example आपने अगर polity में power of president पढ़ी है, तो उसको पढ़ने के बाद आपने पूरा topic complete कर लिए है, उसको पढ़ने के बाद एक बार आख बंद करके सोचें कि मैंने क्या पढ़ा है, और अपने शब्दों में, minimum 100 या 200 words में, जो भी आपने पढ़ा है, उसको लिखने की कोशिश करिए, ठीक है, यह answer writing की आठ एक दिन में नहीं आती है, सबसे पहले आपको लिखने की habit होनी चीए, तो जो भी आपने पढ़ा है, जो भी आपने पूरे दिन एक evening shift में आपने लगा के पूरा महनत करके पढ़ा है, उसको एक बार अपने शब्दों में पक्का लिखिए, minimum 100 words या 200 words, वो topic आपका उसमें complete हो जाना चीए, ठीक है, इन subjects में जो आपके tier 1 specific हैं, for example science, economics, इनको भी आपने proper days देने हैं, 57-64 science, full science test देना है, after the completion of subject, then economics, full economic test देना है, after the completion of the subject, तो यहाँ पर मैं आपको क्या बता रहा हूं, कि आपको कुछ particular days देने हैं, हर एक component पे, जैसे ही आपका component complete होता है, आपको उसका test देना है, test को analyze करना है, देखना है कि weak area क्या है, strong area क्या है, ठीक है, वो identify कर लेना है, और जब भी आप, जैसे कोई भी day आप पढ़ेंगे, मैं आगे आपको अभी और clear करूँगा, जब भी आप कोई भी day पढ़ेंगे, तो वहाँ पर आपने regular mock test पका देने है, ठीक है, जैसे अगर मालो आपने आज quant का एक particular topic पढ़ा है, तो वो topic complete करने के बाद, उसके कुछ mock questions आपको practice करने चीए, ताकि आपको idea रहे, कि जो मैंने पढ़ा है, वो सच में apply में कर पा रहा हूँ, ये आपको justification रखनी पढ़ेगी अपने साथ, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, और आप बात करेंगे day wise steady plan की, ठीक है, तो day 1 से 18, यहाँ पे हमने दो shift की बात कर ली, एक morning shift, एक evening shift, अब हम discuss करेंगे इन वो detail में, ठीक है, day 1 की अगर मैं बात करूँ, तो morning shift में हमने क्या बोला था, quant, ठीक है, तो यहाँ पर quant में आपको किस तरीके से शुरू करना है, number system मानलो topic है, वो आपको एक दिन में पढ़ना है, उसका mock test देना है, number system mock test, day 2 simplification प्लस mock test, LCM, HCF प्लस mock test, ठीक है, यह plan आपका रहेगा till the day 17, ठीक है, इसमें खास बात क्या है, अगर आप देखें, तो day 5 के बाद, मैंने सीधर day 7 लिखा हुआ है, यह क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि अगर आप यह schedule ढंग से follow कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि आप बहुत महनत के साथ, बहुत discipline के साथ, अच्छी commitment के साथ, daily schedule को follow कर पा रहे हैं, तो आपको एक break बनती है 5 दिन के बाद, यह क्यों है, क्योंकि battery चार्ज करनी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, we are a human, और हमें लगता है कि हमें कुछ टाइम के बाद, एक हलकी सी break ले नीचे है, ताकि हम re-energize कर सकें, और बहुत अच्छे fresh mind के साथ, द्वारा से अपनी preparation को start कर पाएं, तो 5 दिन का plan पहले आपके लिए, 1, 2, 3, 4, 5, आपने कुछ particular topics cover कर लिए, उसके बाद take a break, but only जब आप इस पूरे plan को अच्छे तरीके से follow कर रहे हो, ठीक है, देन आप बाकी के topics prepare कर सकते हैं, again after 5 days, you can take a break, ठीक है, जब आपने एक particular portion cover कर लिए, then after completing the quant, जब आपने पूरा quant complete कर लिए, तो आपको full quant का test दिना है, ठीक है, complete quant का test दिना है आपको, ताकि आपको पता रहे हैं कि आपकी performance, जो आपने मेहनत करिये 18 दिन, उसकी performance finally क्या रही है, ठीक है, यह बात कर लिए, पने morning shift की, अगर हम बात करें evening shift की, तो हमने polity शुरू करी थी है सरसे पहले, day 1 से लेके day 18 में, तो यहाँ पर again मैंने आपको device प्लान दिया है, जैसे constitutional framework, जहाँ पर हम historical background of constitution वगरा पढ़ते हैं, वो आपको day 1 and 2 में complete करना है, थोड़ा बड़ा topic है, प्रेंबल भी आएगा, amendment भी आएगी, making of Indian constitution भी आएगा, तो दो दिन आपको चाहिए ही चाहिए, इंडियन union and citizen छोटा topic है, एक दिन में complete हो जाएगा, राइट्स और डूटीस ऑफ इंडियन सिडिजन, वन अफ दी मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक फ्रम दी पॉलिटी सेक्शन, जहाँ पर हम सबसे हाँ कोशन अज्यूम कर रहे हैं, तो इसमें आपको दो दिन देने चाहिए, fundamental duties, fundamental rights and DPSP, यह आपके तीन component आएंगे, day 4 to 5, then एक दिन का break, जो आपने आपने break लिया वो यहाँ पर आपका हो जाएगा, पूरा दिन break इसलिए ज़रूरी है, क्योंकि आप अगरे दिन द्वारा शुरू करेंगे, fresh energy के साथ, अच्छी उत्सा के साथ, motivation के साथ, then center state relation, executive in India, legislature in India, यहाँ पर तीन दिन का time आपको दिया गया है, क्योंकि legislature again एक बहुत important topic है, काफी vast topic है, parliament आ जाता है, state legislature आ जाती है, parliamentary committees आ जाती है, तो अच्छी से prepare करना है, judiciary के लिए दो दिन, important constitutional and non-constitutional bodies के लिए दो दिन, and other important topics, for example, local self-government, union territories, schedule, tribes के जो area है, उनके regarding जो हमारे constitutional provision है, वो आपको cover करने है, day 17 में, ठीके, तो यह आपका day wise plan है, polity का, किस तरीके से आपको हर दिन, कौन सा topic follow करना है, again, 5 दिन के बाद break है, ताकि आप लोग, खुद को re-energize कर पाए, and finally, जब आपका polity complete हो जाएगा, तो आपको एक complete polity का test दिना है, on day 18, ठीके, अपनी performance चेक करनी है, कि जितना भी मैं पढ़ रहा हूँ, क्या मैं perform कर पा रहा हूँ, मैं apply कर पा रहा हूँ, बहुत जरूरी है दोस्तों ये, और self assessment बहुत honest हो नीची है, क्योंकि आप खुद से जूट नहीं बोल सकते, और अगर आप खुद को धुका देंगे, खुद से जूट बोलेंगे, तो आपकी selection कहीं न कहीं, दगमगा जाएगी, आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं, day 19 से लेके day 36, ठीक है, day 19 पे हम morning shift में शुरू करेंगे reasoning, क्योंकि हमारा quant complete हो गया है, तो हम अब पहुँचेंगे section B पर, section C हमने complete कर लिए, 50 marks का section tier 1 के लिए, अब हम आच चुके हैं section B पर, जो कि again 50 marks का है, अब हम पढ़ेंगे, उसका mock test हम पका देंगे, बहुत जरूरी है, ठीक है, then direction, science, ranking and order, और हर 5 में दिन के बाद हम एक break जरूर लेंगे, क्योंकि ये हमें एक long term plan में, जो break हैं, वो हमें एक fresh channel प्रोवाइड करेंगे, fresh energy प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि वो बहुत जरूरी है, क्योंकि कई बार कहाता है कि हम बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे होते हैं, कई बार burn out होते हैं, और हमारी concentration है न वो over a period of time, थोड़ी down होनी शुरू हो जाती है, ठीक है, ये concentration lapse नहीं होने दिना है, तो हम एक break पका लेते रहेंगे, लेकिन only, only कब, जब हम ये पुरा plan ढंग से follow कर रहे होंगे, ठीक है, then blood relation, sitting arrangement, ये plan आपका पूरा रहेगा, फिर पांजिनर break, calendar, counting figure, mathematical operation, decision making, जो की बहुत important part है section B में, and nonverbal, जो आपकी section है, वो आप complete करेंगे, along with the mock test, तो daily एक mock test पका देना है, जो भी topic आप cover करें, उसका test पका देना है, कि उस पका देना है, ठीक है, क्योंकि ये आपको topic की coverage complete करवा देगा, ठीक है, and finally completing the reasoning, day 36 पे आप क्या देंगे, full reasoning का test, ठीक है, आपने reasoning complete कर लिए, आपने लगबग 18 दिन लगा दिये, तो अब चेक करना तो बनता है ना, कि मैंने क्या पढ़ाए एक चुल में, same shift आपकी चलेगी evening shift, जहाँ पर आप शुरू कर रखे हैं, आप geography, आपने quality complete कर लिया है, geography में आप शुरू करेंगे, universe and solar system, foundation topic माना जाता है, ज़रूरी है दोस्तों, मैं बार-बार इसको इसलिए highlight कर रहा हूँ, क्योंकि mock test के बिना आपकी जो preparation है वो अधूरी है, अगर आप check करना चाहता है कि आप कौन से level पर stand करते हैं, आप कितने अच्छे तरीके से trophy को cover कर चुके हैं, तो आपका mock test daily देना बनता है, day 37 से लेके day 56 की, ठीक है, एक बात मैं आपको यहाँ पर कहना चाहूँगा, कि जो मैंने आपको sequence बताया है कि पहले quant करिये, फिर reasoning करिये, फिर English करिये, इसको आप vary कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि आपको quant से ही शुरू करना है, day 1 से लेके day 18, then आपको reasoning ही करना है, यह आप अपनी सुविधा के हिसाब से, अपने level के हिसाब से, अपनी requirement के हिसाब से, इनका sequence आगे बीछे कर सकते हैं, ठीक है, अब बात करते हैं, day 37 से 56 में morning shift की, जिसमें हम शुरूरात करेंगे English की, जो कि basically language comprehension वाला section है, section D, और यहाँ पर भी आपको एक particular day पर एक particular topic कवर करना है, और उसका mock test देना है, तो सबसे पहले जो schedule मैं आपका share करता हूँ, आप शुरूरात करेंगे part of speech, subject work, agreement, nouns and pronouns, tenses and models, जो भी हमारे important topic होता है English के, उनको one by one आप कवर करना शुरू करेंगे, ठीक है, एक particular day पर एक topic कवर करेंगे, और उसका mock test पका देंगे, जैसा कि मैं आपको बताता रहूँ, ठीक है, तो यहाँ पर आप again 5 day के बाद एक break लेंगे, जहाँ पर आप एक particular topics कवर कर चुके होंगे, उसके बाद आपको break लेना है, अगेन आपको शुरुआत करनी है next day की, ठीक है, वहाँ पर आप फिर कुछ topics कवर करेंगे, उनके mock test देंगे time to time, and then again 5 day के बाद एक break, और इस तरीके से ही आप पूरी English कवर करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर कोशिश क्या करनी है, कि आप अपना day wise target है, वो meet करते रहें, क्योंकि अगर आपने एक बार भी अपना day wise target meet नहीं किया, तो आप next दिन के उपर liability increase कर देंगे, ठीक है, तो क्या होता है कि चीज़े फिर pending होनी शुरू हो जाती है, और फिर ultimately आपको नुकसान होता है, तो कोशिश यही करनी है कि जो भी आपने day wise target बनाया हुआ है, जो आपने day wise plan बना रखें, वो उसी दिन complete हो जाएं, ठीक है, ताकि next day आप एक fresh शुरुवात करें, एक नया topic पढ़ें और उसके mock test दें, जब आपकी English 54th day तक complete हो जाएगे, उसके बाद आपको day 55 पे क्या करना है, एक mock test ज़रूर देना है, ठीक है, फुल English test देना, जहाँ पर आप देखेंगे कि आपने कितना पढ़ा है, आपको कितना आता है, कितना आप याद कर पा रहे हैं, ठीक है, यह आपकी पूरी एक कोशिश रहेगी, उसके बाद जो evening shift है, वहाँ पर हम शुरू करेंगे history subject, हमारा quality and geography complete हो चुका है, again sequence fix नहीं है, अपने requirement के साथ से sequence vary कर सकते हैं, देकि history एक बड़ा subject है, जहाँ पर basically 3 component आ रहे है, world history, ancient, medieval and culture, देखें यह हम अलगरत नहीं पढ़ेंगे, ancient, medieval and culture यह आपके integrity topic है, जैसे अगर हम गुपता empire की बात करें, तो वहाँ पर आपका culture भी cover होता है, जब आप गुपता के architect के बारे म बात करेंगे, तो वह हमारा culture का part भी है, तो AMC हम combined prepare करेंगे, and then सबसे important topic, modern history, तो यहाँ पर हम थोड़ा time ज्यादा देंगे as compared to other subject, और सबसे पहले हम शुरुवात करेंगे world history की, तो world history के लिए 3 दिन more than enough रहेंगे, काफी important topic जो हम pick करेंगे, और उनको हम cover करेंगे day by day, तो हम बात करेंगे कि world history कब से शुरू होते है, रेनिसा के बारे हम बात करेंगे, तो फिर हम mock test देंगे, then American war of independence, civil war, उसके बारे हम पढ़ेंगे, और French revolution, यह हमारा एक दिन का target रहेगा, यह 3 topic है, कहानी की तरह से हम पढ़ेंगे, तो इनके बाद हम mock test देने के बाद, इन topics के ज यह 3 दिन में हमारी जो world history है, वो हमें complete करनी है, एक पूरी shift हमें लगानी है, evening की shift, 3 घंटे at least हमें देने ही देने है, तो इस तरीके से हम अपनी world history को cover कर पाएंगे, then next, जो हम प्लान करेंगे, वो करेंगे ancient medieval history and culture, जो हमारे day 40 से लेके day 40 में हम cover करेंगे, तो again topics में आप लो पढ़ेंगे, फिर एक mock test देंगे, then Vedic age, Moran empire, गुपता empire, यह cover करते करते medieval history पर आएंगे, जहां पर हम Delhi सल्थनत, ठीक है, arrival of Islam in India, then Mughal empire, सबसे important topic, फिर कुछ culture के important topic, temple architects, paintings, UNESCO sites, dances, इन सब को पढ़के mock test हम पक्का देंगे, तेकि यह areas इसलिए important है, क्योंकि अगर आपका examiner एक question मनाने वाला है आप लोग के लिए, तो सबसे पहले वो जो area pick करेगा ना, वो यह वाले areas होंगे, तो इनको हमें बहुत अच्छे तरीके से cover करना है, ठीक है, ancient medieval history and culture या modern history या world history या बात करूं, बहुत vast topics हैं, बहुत ज़्यादा vast हैं, मलब scope नहीं है, अगर आप सोचें जो exam की requirement है, अगर 5-6 question history से आने है, तो वो requirement आप meet कर पाएं, ठीक है, उसके बाद modern, again, यहाँ पर break का, आपके लिए जो important clause है, वो मत भूलिएगा, जब भी आप महनत कर रहे हो, 5 दिन लगातार, अच्छा time दे रहे हो, बहुत अच्छी महनत के साथ, discipline के साथ, अगर आप त अच्छे question बनते हैं, और इसको काफी relevant भी माना जाता है, from the examination point of view, तो modern history में हम शुरुवात कर सकते हैं, 1857 से, लेकिन मैं आपको recommend करूँगा कि decline of Mughal, जो की basically Orange Jep की death के बाद, 1707 से start होता है, उससे आप पढ़ना शुरू करिए, arrival of Europeans भी एक modern topic है, within the topic of modern history, जहाँ पर जो एक chronology develop कर पाएंगे, किस तरीके से modern historical developments इंडिया में होती है, ठीक है, फिर उसके बाद, जो revolt of 1857 है, rise of nationalism, Congress की formation, moderate extremist, चुदेशी moment, then home rule league moment, non corporation moment, civil disobedience moment, ये सारे आप cover करेंगे particular day पर, जैसे 50, 51, मैं आपके लिए day इस तरीके से identify कि हैं, कि आपका एक particular day पे load ना बढ़े, आप चीजे divide कर पाएं, और जो भी topic आप पढ़ें, उसका mock test दे पाएं, ठीक है, और देखे, history, geography and polity, जो भी topic आप पढ़ें, for example, अगर आपने revolt of 1857 पढ़ा है, तो इसके बाद अपने शब्दों में, इसको लिखना ही लिखना है, भले ही आप answer form में नहीं लिख रहे हैं, आप standard answer form में नहीं लिख रहे हैं कि introduction होगा, body होगा, conclusion होगा, आप सिर्फ अपनी summary लिखिए, कि आपने क्या पढ़ा है, कि revolt of 1857 की शुरुवात कैसे होती है, कौन-कौन से important center थे, कौन-कौन से important leaders से, क्या consequence हुए, किस तरीके से अंगरेजों ने revolt of 1857 को overpower किया, क्यों ये revolt successful नहीं कवर कर लिया, day 56 तक, और उसके बाद आप जो main 3 component है, जो आपके tier 2 में भी use होने वाले, quality, geography and history, वो आप कवर कर चुके हैं, इसके बाद आप जो morning shift है, वो आप शुरू करेंगे from mock test and revision, ये आपका अगे का target बन जाएगा day 57 से 73 तक, देकि morning shift में आप एक दिन रखेंगे revision के के लिए, जैसे revision day 1, कौंट को आपने revise किया, then आप full mock test देंगे और उसकी analysis करेंगे, देकि बहुत important है analysis करनी, क्योंकि analysis करने के बाद ही आपको पता लगेगा कि आपकी performance में कमी कहा है, आपके कौन सा area weak है, ठीक है, analysis करना बहुत ज़रूरी है, तो आपने एक mock test दिया, उसको evaluate करने के लिए, जो हर बच्चा करता भी है, लेकिन जो अच्छा बच्चा होता है, जो बच्चा select होने वाला होता है, वो हमेशा एक mock test को source of preparation मानता है, उसके हिसाब से, जो mock test है, वो उसके opportunity provide कर रहा है, कि जो चीज उसने किसी भी book में cover नहीं करी है, जो उसने किसी भी notes में cover नहीं करी है, उनको वो mock test की मदद से cover कर ले, तो mock test में कोई भी कमी आपको लगती है, कि मेरे अंदर रहे गई है, या मैं कोई topic cover नहीं कर पाया हूँ, मुसे कुछ miss हो गया है, तो मैंने mock test में cover करना ही करना है, तो mock test are also a source of preparation, इनकी analysis करनी है, अपने हर एक component की performance को identify करना है, और फिर उस पर workout करना है, तो revision करनी है, आपने day 1, quantity, day 2 reasoning, उसके बीच में mock test देना है, हर alternate day पर आपका mock test बनेगा, तीक है, यहाँ पर mock test आपने दिया, full day mock test 1, आपने देखा कि मेरा quality week आ रहा है, वो topic note कर लेने हैं, जिनके questions आप solve नहीं कर पाये हैं, और जब quality का revision day आएगा सबसे पहले वो ही topic करने है, जो आपने पिछले mock test में identify कर लिए, हर एक mock test में week area identify करना है, उनके topics note down कर लेने है, और जब उस subject का revision day आएगा, वो आपने उस दिन cover कर लेना है, ठीक है, यह आपका morning shift का time है, और evening shift, break बनेगी again यहाँ पर भी, उसका जो evening shift का time है, यहाँ पर देखें, दो यार 14 वाला तो वहाँ पर science के question आये है, तो यहाँ पर आप कम से कम 3-4 दिन लगाएंगे science पर, 4 दिन मैंने आपके लिए बोले है, हाँ पर आप at least 3 घंडे देली देंगे science पर, जहाँ पर आप वीडियो देख सकते हैं, या फिर handouts पढ़ सकते हैं, NCRTs पढ़ तो biology से सबस्यादा question आते हैं, then chemistry and then physics, तो इनको आपको prepare करने के बाद move on करना है economics पे, again बीच में जो day 61 है, यहाँ पर science का जितना भी आपने पूरा cover किया, उसका एक full mock test देना है, और again इस mock test की analysis बहुत जरूरी है, आपको पता लग जाएगा कि आपने कौन सा topic अच्छे से नहीं पड़ा है, economics बहुत important component है again, जैसे history, politics, geography, वैसे economics भी है, लेकिन economics आपका tier 2 में नहीं है, paper 1, 2, 4, essay वाला paper 3 उनमे economics का second mention नहीं है, तो economics आपका tier 1 के लिए काफी important है, तो यहाँ पर आपने जो different topic है, जो objective point of view से काफी important माने जाते हैं, जैसे measurement of growth, GDP, GNP, इन सब की definition, ठीक ह growth and development में difference क्या होता है, और उसके बाद mock test, then monetary policy, और inflation वाला concept, उसका mock test, then government budgeting, ठीक है, government budgeting में revenue deficit क्या होता है, primary deficit क्या होता है, यह term सारी clarity आपको होनी चीए, उसका mock test, India's external sector, and then mock test, तो यह सारे component आपको cover करने है, from the day 63 to day 70, मैंने day wise plan आपके लिए आपर share कर दिया है, जैसी आपकी economics complete होगी, तो आपको full test दिना है economic subject का, ठीक है, तो उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा एक topic बच चुका है for tier 1, जो tier 2 का भी part है, Icar related topic, जहां पर हमें agriculture and geocultural developmental issues cover करने है, and then हमें cover करना है, Icar related topic की functions क्या है, role क्या है, यह हम cover करेंगे day 72 and 73 में, और फिर हम इनका भी एक mock test दे जाने वाला है, तो यहां पर day 73 जैसे हम cover कर लेंगे, और अगर हम back में जाएं, हमारे revision वाला part भी हापर day 72 में पहुंच चुका है, तो वो 3 दिन फिर हम आगे और revise करेंगे, और mock test देंगे, और जैसे हमारी date जो announce होगी, उसके हम आगे का plan बनाएंगे, तो fresh plan जो 75 days का है, व अब एक चीज जो मैंने अभी तक अभी पूरी वीडियो में cover नहीं करिया, वो है current affairs, अब बच्चों की बहुत दुखती नब्स है current affairs, लेकिन अगर मैं पूरे paper का sequence देखू, pattern देखू, तो current affairs वाला section है, वो कहा mention हो रहा है, section A में, journal awareness वाले section में, current events of national and international importance, तो आपको उसी क weightage के हिसाब से current affairs पर time देना है, और अगर मैं आप लोगों को suggest करना चाहूँ, तो मैं suggest करूँगा, कि आपको daily newspaper reading करनी ही करनी है, for at least 45 minutes, at least 30 to 45 minutes, एक बार जो newspaper आसको brush up कर लीजे, कोई important appointment हुई है, या PM ने कोई term use करी है, Minister ने कोई term use करी है, Governor साब ने कुछ बोला है, repo rate में उपर नीचे कुछ हुआ है, या आपने newspaper से note down करना है, और उसके बाद जो आपके बागी current affair बच चुके हैं, पुराने मंस के, अगस्त के, या फिर जुलाई के, जो आपको important लगते हैं, और आपने आगे की current affair revise करने है, तो आपको कोई भी मंतली magazine, उस पे at least daily 30 to 40 minutes आपको द चुरू कर सकते हैं, तो at least daily 1 hour आपको देना है on current affair, जहां पर आपकी newspaper reading and current affair magazine reading पार्ट बनेगी, ठीक है, और 75 days में आप काफी important current affairs cover कर लेंगे, ठीक है, तो ये था पूरा day wise study plan जो मैं आप लोगे share किया, I hope कि आपको काफी अच्छा लगा होगा, आप लोग appreciate करेंगे, follow करने चुरू करेंगे, ठीक है, एक और बात जो मैं आपको कहना चाहूं कि अगर आप लोगों ने iCar का course purchase करना है, या फिर आपने उसको use करना है, तो मैं आपको पता दो कि हमारा 10 day free starter pack हम लोगों ने आपके बनाया है, हमारे iCar course का, AO course का, जिसको आप description box में link पर जाकर देख सकत हैं, और उस course पे आपको पता लजागे कि हमने किस तरीके से iCar AO के course को design किया है, different components को cover किया है, वो आपको एक idea देगा कि आपको course लेना है या नहीं लेना है, ठीक है, और अगर कोई बच्चा course के through purchase prepare करना चाहता है, तो भी वो starter pack use कर सकता है, उससे देख सकता कि course हमने किस त Thank you very much, जय हिंद, जय भारत!